प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। आशा करता हूँ कि आप सुरक्षित होंगे और आज का अध्याय पढ़ने के लिए उत्साहित होंगे। आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ विज्ञान का अध्याय, वायु तथा जल का प्रदूषण। बच्चों, हम पहले से ही जानते हैं कि वायु हमारे जीवित रहने के लिए आवश्यक होती है। स्वच्छ जल और शुद्ध वायु जीवित रहने के लिए बहुत ज़रूरी है, पर अब वायु और जल की गुणवत्ता में निरंतर गिरावट हो रही है। श्वसन संबंधी रोगों में भी वृद्धि हो रही है। आइए जानते हैं कि जल और वायु की गुणवत्ता में किस लिए यह गिरावट हो रही है और इसका हम सब पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। आज के अध्याय में हम सीखेंगे वायु प्रदूषण, वायु कैसे प्रदूषित होती है, विशिष्ट अध्ययन, ताजमहल, पौधा घर प्रभाव और वायु प्रदूषण के लिए क्या किया जा सकता है। इसी के साथ हम सीखेंगे जल प्रदूषण किस प्रकार से होता है, पेयजल क्या होता है, जल को शुद्ध कैसे किया जाता है, क्या किया जा सकता है। तो सबसे पहले आइए बच्चों जान लेते हैं वायु प्रदूषण के बारे में। वायु 78 प्रतिशत नाइट्रोजन, 21 प्रतिशत ऑक्सीजन और अल्प मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन, मीथेन और जलवाष्प का मिश्रण है। कई प्रकार के अनचाहे पदार्थों के वायु में मिल जाने से, जो कि सजीव तथा निर्जीव दोनों के लिए हानिकारक होता है, को वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु कैसे प्रदूषित होती है इसके बारे में हम जान लेते हैं। जो पदार्थ वायु को संदूषित करते हैं उन्हें वायु प्रदूषक कहा जाता है। आइए कुछ वायु प्रदूषक स्रोतों के बारे में बात करें। कभी-कभी ये प्रदूषक प्राकृतिक स्रोतों जैसे ज्वालामुखी के फटने, वनों की आग द्वारा आ सकते हैं। मानवीय क्रियाकलापों जैसे फैक्ट्रियां, विद्युत संयंत्र तथा वाहनों से निकला हुआ धुआं वायु प्रदूषण करता है। वाहनों से अधिक मात्रा में carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide तथा धुआं उत्पन्न होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड एक बहुत विषैली गैस है जो कि हमारे रुधिर में ऑक्सीजन धारण करने की क्षमता को घटाती है। कई उद्योग भी वायु के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी हैं। पेट्रोलियम परिष्करणशालाएं सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसे गैसीय प्रदूषकों का प्रमुख स्रोत हैं। यह गैसें वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्पों के साथ प्रतिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती हैं। यह वर्षा को अम्लीय बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर बरस जाते हैं। इसे अम्लीय वर्षा कहा जाता है। अम्लीय वर्षा जीव जंतुओं और ऐतिहासिक भवनों को खराब करती है। पर्यटकों को सबसे अधिक आकर्षित करने वाला भारत के आगरा में स्थित ताजमहल चिंता का विषय बना हुआ है, क्योंकि वायु प्रदूषक इसके सफ़ेद संगमरमर को बदरंग कर रहे हैं।
अम्ल वर्षा के कारण स्मारक के संगमरमर का संक्षारण होता है। इस परिघटना को संगमरमर का कैंसर भी कहा जाता है। मथुरा तेल परिष्करणी से उत्सर्जित काजल कण जैसे निलंबित कणों का संगमरमर को पीला करने में योगदान है। ताजमहल को बचाने के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने उद्योगों को सीएनजी और एलपीजी जैसे स्वच्छ ईंधनों का उपयोग करने के आदेश जारी किए हैं। अन्य प्रकार के प्रदूषक क्लोरोफ्लोरोकार्बन हैं, जिनका उपयोग रेफ्रिजरेटरों, एयर कंडीशनरों तथा एरोसोल फुहार में होता है। सीएफसीज के द्वारा वायुमंडल की ओजोन परत पर क्षतिग्रस्त होने का प्रभाव पड़ता है। यह ओजोन परत सूरज से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोककर हमें कैंसर से बचाती हैं। आइए बच्चों, अब जानकारी प्राप्त कर लेते हैं पौधा घर प्रभाव के बारे में। सूर्य की किरणें वायुमंडल से गुजरने के पश्चात पृथ्वी की सतह को गर्म करती हैं। पृथ्वी पर पड़ने वाले सूर्य के विकिरणों का कुछ भाग पृथ्वी अवशोषित कर लेती है और कुछ भाग परावर्तित होकर वापस अंतरिक्ष में लौट जाता है। परावर्तित विकिरणों का कुछ भाग वायुमंडल में रुक जाता है। यह रुका हुआ भाग यानी कि विकिरण पृथ्वी को और गर्म करता है। यदि आपने किसी पौधशाला यानी कि नर्सरी अथवा अन्य किसी स्थान पर पौधा घर देखा हो तो याद कीजिए कि सूर्य की ऊष्मा पौधा घर में प्रवेश तो कर पाती है, पर इससे बाहर नहीं निकल पाती। यही रुकी हुई ऊष्मा पौधा घर को गर्म रखती है। पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा रोके गए विकिरण यही कार्य करते हैं। यही कारण है कि इसे पौधा घर प्रभाव कहा जाता है। इस प्रक्रम के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं हो सकता, परंतु अब यह प्रक्रम जीवन के लिए खतरा बन गया है। इस प्रकार के लिए उत्तरदायी गैसों में से एक है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। यदि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता हो तो यह प्रदूषक की भांति कार्य करती है। एक और तो मानवीय क्रियाकलापों के कारण निरंतर कार्बन डाइऑक्साइड वातावरण में निर्मोचित हो रही है तथा दूसरी ओर वन क्षेत्र घट रहा है। पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं, जिसके कारण वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम हो जाती है। पौधों की कटाई यानी कि वन उन्मूलन के कारण वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की खपत करने वाले वृक्षों की संख्या घट जाती है। इस प्रकार मानवीय क्रियाकलाप वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के संचय में योगदान देते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड ऊष्मा को रोक लेती है और उसे वायुमंडल में नहीं जाने देती। परिणाम स्वरूप वायुमंडल के औसत ताप में निरंतर वृद्धि हो रही है। इसे विश्व उष्णन कहा जाता है। मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड तथा जलवाष्प जैसी अन्य गैसें भी इस प्रभाव में योगदान करती हैं। कार्बन डाइऑक्साइड की भांति इन्हें भी पौधा घर गैसें कहा जाता है। विश्व उष्णन विश्वव्यापी सरकारों के लिए विचारणीय विषय बन गया है। बहुत से देशों ने पौधाघर गैसों के उत्सर्जन में कमी करने के लिए एक अनुबंध किया है।
संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अंतर्गत क्योटो प्रोटोकॉल एक ऐसा ही अनुबंध है जिस पर बहुत से देशों ने हस्ताक्षर किए हैं। अब जान लेते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। अधिक से अधिक वृक्ष लगाए जाने चाहिए। कचरे को जलाने से बेहतर है कि उसे कंपोस्ट पिट में डाल दें। वाहनों को सीसा रहित पेट्रोल, सीएनजी जैसे अन्य ईंधनों से चलाना चाहिए। जीवाश्म ईंधनों के स्थान पर वैकल्पिक ईंधनों को अपनाने की आवश्यकता है। वैकल्पिक ईंधन सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा तथा पवन ऊर्जा हो सकते हैं। बच्चों, आइए अब जान लेते हैं जल प्रदूषण के बारे में। जब भी वाहित मल, विषैले रसायन, गाद आदि जैसे हानिकारक पदार्थ जल में मिल जाते हैं तो जल प्रदूषित हो जाता है। जल को प्रदूषित करने वाले पदार्थों को जल प्रदूषक कहा जाता है। भारत में अत्यधिक मात्रा में कूड़ा करकट, अनुपचारित वाहित मल, मृत जीव तथा अन्य बहुत से हानिकारक पदार्थ सीधे ही नदी में फेंक दिए जाते हैं। फसलों की सुरक्षा के लिए पीड़नाशकों का इस्तेमाल किया जाता है। ये जल में घुलकर खेतों से जलाशय तक पहुँच जाते हैं और ये भूमि में भी रिसकर भौम जल को प्रदूषित करते हैं। गंगा भारत की एक विशाल नदी है। आइए इसके बारे में एक विशिष्ट अध्ययन करें। गंगा संसार की दस ऐसी नदियों में से एक है जिनका अस्तित्व खतरे में है। इसके प्रदूषण स्तर में निरंतर वृद्धि हो रही है। इसका कारण इसके किनारे पर बसे शहर और बस्तियाँ हैं। इस नदी में लोगों को स्नान करते, कपड़े धोते, मलमूत्र त्यागते देखा जा सकता है। वे इस नदी में कूड़ा करकट, फूल, पूजा सामग्री, जैव अनिर्मूलकरणीय पॉलीथीन की थैलियाँ फेंकते हैं। इसी के साथ तेल परिष्करणशालाएँ, कागज फैक्ट्रियाँ, वस्त्र तथा चीनी की मिलें एवं रासायनिक फैक्ट्रियाँ जल का रासायनिक प्रदूषण कर रही हैं। 1985 में इस नदी को बचाने के लिए एक महत्वाकांक्षी परियोजना आरंभ की गई, जिसे गंगा कार्य परियोजना कहते हैं। परंतु बढ़ती जनसंख्या और औद्योगिकरण ने पहले से ही इस महाशक्तिशाली नदी को काफ़ी हानि पहुँचा दी है। आइए अब जल प्रदूषण के परिणामों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। प्रदूषित जल भौम जल को प्रदूषित करता है। प्रदूषित जल के उपयोग के साथ कृषि उत्पादों की मात्रा कम हो जाती है। दूषित जल में ऑक्सीजन के स्तर में कमी आ जाती है, जिसके साथ जलीय जीव मर जाते हैं। हैजा, पीलिया जैसे रोग भी दूषित जल के ही परिणाम हैं। आइए देखें कि जल को पीने के लिए स्वच्छ किस प्रकार से बनाया जा सकता है। औद्योगिक इकाइयों के लिए बनाए गए नियमों को सख्ती से लागू किया जाना चाहिए, ताकि प्रदूषित जल को सीधे ही नदियों तथा झीलों में नहीं बहाया जा सके।
सभी औद्योगिक क्षेत्रों में जल उपचार संयंत्र स्थापित किए जाने चाहिए। धुलाई तथा अन्य घरेलू कार्य में उपयोग हो चुके जल को पुनः उपयोग करने की कोशिश करनी चाहिए। इन्हें सीधे ही नहीं बहाना चाहिए। घरों का कूड़ा करकट, प्लास्टिक कचरा खुली नालियों में नहीं फेंकना चाहिए। इसके साथ ही घरों में मल त्याग के लिए अच्छा और सुरक्षित प्रबंध होना चाहिए। बच्चों, अब जानकारी ले लेते हैं कि पेयजल क्या होता है और जल को किस प्रकार से शुद्ध किया जाता है। पीने के लिए उपयुक्त जल को पेयजल कहा जाता है, अर्थात उसमें रोगवाहक सूक्ष्मजीव तथा घुले हुए अपद्रव्य ना हो। तो फिर पेयजल किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है? जल को शुद्ध करने की विभिन्न विधियां इस प्रकार हैं। सबसे पहले भौतिक विधि, इसमें जल को फिल्टर करते हैं। आम प्रचलित घरेलू फिल्टर कैंडल फिल्टर होता है, इसके द्वारा जल को फिल्टर किया जा सकता है। उबालने की विधि, इसमें जल को उबाला जाता है। उबालने से जल में उपस्थित जीवाणु मर जाते हैं। अगली विधि है रासायनिक विधि। क्लोरीनीकरण एक रासायनिक विधि है। यह जल में क्लोरीन की गोलियां या विरंजक चूर्ण मिलाकर किया जाता है। अब हम जान लेते हैं कि जल प्रदूषण का निवारण कैसे हो सकता है। प्रदूषित जल को सीधे नदियों में ना बहाया जाए। सभी औद्योगिक क्षेत्रों में उपचार प्लांट या संयंत्र लगाए जाएं। जल को बेकार न जाने दिया जाए। कम उपयोग, पुनः उपयोग, पुनः चक्रण तथा पुनः प्राप्त करने के मूल मंत्र को हमें हमेशा से याद रखना चाहिए। अब तक जो हमने पढ़ा है उसके बारे में दोहराई कर लेते हैं। जब वायु ऐसे अनचाहे पदार्थों के द्वारा संदूषित हो जाती है तो सजीव तथा निर्जीव दोनों के लिए हानिकारक होती है। ऐसी वायु को और ऐसे प्रदूषण को वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण के मुख्य स्रोत फैक्ट्रियां, विद्युत संयंत्र, स्वचालित वाहन निर्वातक, जल वाहन, लकड़ी को जलाना तथा उपलों के जलने से निकला हुआ धुआं हो सकता है। सीएफसी के साथ पर्यावरण की ओजोन परत क्षतिग्रस्त हो जाती है। वायु प्रदूषक ताजमहल को बदरंग कर रहे हैं। पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा रोकी गई विकिरणों के कारण वायुमंडल गर्म रहता है और इस प्रभाव को पौधाघर प्रभाव कहा जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड की अधिक मात्रा के कारण विश्व उष्णन हो रहा है। जीवन के लिए हानिकारक पदार्थ जल में मिलने से जल प्रदूषण होता है। स्वच्छ एवं पीने के लिए उपयुक्त जल को पेयजल कहा जाता है। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा और आशा करता हूं कि आप उनके उत्तर दे पाएंगे। तो पहला प्रश्न इस प्रकार है। पहला प्रश्न, पौधा घर प्रभाव के लिए मुख्य गैसें कौन सी हैं? Carbon dioxide, methane, nitrous oxide इसका उत्तर है। अगला प्रश्न, ताजमहल को सुरक्षित रखने के लिए क्या-क्या उपाय किए जा रहे हैं?
इसका उत्तर इस प्रकार है, ताजमहल को सुरक्षित रखने के लिए हमारे सर्वोच्च न्यायालय से आदेश किया गया है कि फैक्ट्रियों में सीएनजी और एलपीजी जैसे स्वच्छ ईंधनों का प्रयोग किया जाए और परिष्करणशालाओं को ताजमहल से अधिकतम दूरी पर रखा जाए। ताजमहल के आसपास प्रदूषक स्रोतों को कम किया जाए। किन्हीं दो जल प्रदूषकों के उदाहरण दीजिए। वाहित मल, गाद, विषैले रसायन। इसका उत्तर है। अब हम कुछ रिक्त स्थानों को भरेंगे। यह और यह वायु के मुख्य प्रदूषक हैं। तो सही उत्तर है कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड। अगला रिक्त स्थान, स्वच्छ एवं पीने के लिए उपयुक्त जल को यह कहा जाता है। तो बच्चों, इसका सही उत्तर है पेयजल। कम उपयोग, पुनःचक्रण तथा यह हमारा मूल मंत्र होना चाहिए। कम उपयोग, पुनःचक्रण तथा पुनः उपयोग हमारा मूल मंत्र होना चाहिए। जल को शुद्ध करने की मुख्य रासायनिक विधि यह है। तो इसका सही उत्तर है क्लोरीनीकरण। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ और प्रश्न पूछूंगा, उनके उत्तर आपने देने हैं। ओजोन परत के ह्रास के मुख्य कारण क्या हैं? ओजोन परत के हटने का मुख्य कारण क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। वायु प्रदूषण के प्राकृतिक स्रोत कौन-कौन से हैं? तो इसका सही उत्तर है ज्वालामुखी का फटना, वनों में लगी हुई आग का धुआं। इसी के साथ हमारा अध्याय यहाँ समाप्त होता है। आशा करता हूँ कि आपने अध्याय को भलीभांति समझ लिया होगा। अब आप अपनी पाठ्य पुस्तक में से इस अध्याय को फिर से पढ़िए और अभ्यास में दिए प्रश्नों को हल करने की कोशिश कीजिए। बच्चों, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। धन्यवाद।